नमस्कार दोस्तों, smart fantasy यूट्यूब चैनल की और एक नया वीडियो पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत दिनों बाद एक बहुत बड़ा मैच मिला है जो कि खेला जाएगा इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ के बीच में। ये फास्ट ओडीआई मैच रहेगा और अगर आपको फास्ट मैच से ही अल्ट्रा क्लीन स्वीप करना है तो हमारा इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा आज का फैंटेसी टीम में किस प्लेयर को लेना है, किस प्लेयर को ड्रॉप करना है और ऐसा कौन सा कौन सा खिलाड़ी है जिनको हम captain, vice captain and trump pick बनाकर आज भी ढेर सारा पैसा जीत सकते हैं और सारे के सारे ओपोनेंट को हरा सकते हैं। तो अगर आप पैसा कमाने के लिए सोच रहे हो, अपना सारे ओपोनेंट को हराना चाहते हो, तो हमारा इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। उससे पहले हम देख लेते हैं लास्ट तीन मैचेस की रिजल्ट। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं, इस मैच में मैंने 88 कॉन्टेक्ट ज्वाइन किया था और उनमें से 68 कॉन्टेक्ट्स मैंने विन की और मेरा विनिंग प्राइस की अगर बात करें सत्तर हज़ार पाँच सौ साठ रुपीज़, मतलब अल्ट्रा जैकपॉट आप लोग मान सकते हो। इस मैच में मैंने 42 कॉन्टेक्ट ज्वाइन की, 41 कॉन्टेक्ट्स मैंने विन की। विनिंग प्राइस की अगर हम देखें 55,000, ये भी दोस्तों एक मेगा जैकपॉट मैच था। इस मैच में मैंने 6 कॉन्टेक्ट ज्वाइन की, उनमें से दोस्तों 5 कॉन्टेक्ट्स विन की, तेईस हज़ार सात सौ पचास रुपीज़ मैंने विन किया। ये भी दोस्तों एक मेगा जैकपॉट मैच था। तो आप लोग समझ सकते हो कि हमारा टीम एंड हमारा प्रेडिक्शन किस लेवल पर होता है। तो अगर आपको आज का इस मैच से ऐसा ही पैसा कमाना है, ऐसा ही विन करना है, तो शुरू में मैं आप लोगों को बताया कि कंप्लीट वीडियो को वॉच करो, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। बट उससे पहले मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जिसने जिसने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया उन सभी भाइयों बहुत पीछे है, उन सभी भाइयों बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। क्योंकि जैसे कि मैं आप लोगों की ये तीन मैचेस का रिजल्ट दिखाया, इन तीनों मैचेस का दोस्तों मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया था, बट तीनों मैचेस का टीम मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर शेयर किया था। तो देखिए बस, जिस मैच का मैं वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ उस पर्टिकुलर मैच का टीम मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करता हूँ। तो प्लीज़ यार आप लोग एक काम करना, वीडियो देखने के बाद चला जाना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल के लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके बिल्कुल फ्री में आप बड़ी आसानी से हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकती हो। लिंक आपको कैसे मिलेगा, जहां पर आप वीडियो को देख रहे हो टाइटल पर आप एक बार क्लिक कर दो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा, ज्वाइन टेलीग्राम चैनल करके आ जाएगा, लिंक पर क्लिक करो। उसके बाद डायरेक्ट आप हमारा टेलीग्राम चैनल के अंदर आ जाओगे, नीचे एक ज्वाइन का बटन आ जाएगा, इसमें क्लिक करके आपको हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है। चलो हम आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट हम चेक कर लेते हैं वेन्यू डिटेल।
अभी तक इस ग्राउंड पे 44 मैचेस खेला गया दोस्तों, उनमें से 19 मैचेस बैटिंग फर्स्ट करने वाला टीम ने जीता है और 25 मैचेस बैटिंग सेकंड करने वाला टीम ने जीता है। इससे आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया हो गया कि जो टीम सेकंड बैटिंग कर रहा है वो टीम ज़्यादा मैचेस विन करना है, मतलब इस ग्राउंड पे चेज करना आसान है। आई I mean mean, जो टीम टॉस जीतेगा ना वो बैटिंग सेकंड करना पसंद करेगा। क्लियर। फर्स्ट इनिंग की जो एवरेज स्कोर है वो है दोस्तों 235, मतलब एक मीडियम स्कोरिंग ग्राउंड आप लोग मान सकते हो। ओडीआई मैचेस में दोस्तों 200 250 कुछ भी स्कोर नहीं होता है, कोई भी टीम चेज कर देता है। और इंडिया दोस्तों खेलेगा तो वेस्ट इंडीज अगर पहले बैटिंग करेगा तो इंडिया 200 250 300 तक आराम से दोस्तों चेज कर सकती है, ओके ना। और अगर दोस्तों इंडिया टीम पहले बैटिंग करते हैं तो आई होप हम उम्मीद कर सकते हैं कि ये स्कोर थोड़ा ज़्यादा ही बन सके, ठीक है। चलो हम आगे एक एक करके सब कुछ चेक करते हैं। हाईएस्ट स्कोर दोस्तों आप लोग देख लीजिए, इंडिया की टीम ने नहीं बनाया बल्कि वेस्ट इंडीज की टीम ने बनाया 360, ठीक है ना। और इंडिया की टीम ने दोस्तों लोएस्ट स्कोर बनाया था 91, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग जरूर एक बार ध्यान से देखना। स्कोरिंग पैटर्न की अगर हम देखें, 200 से नीचे दोस्तों 13 बार बन चुके हैं, 200 से लेके 250 के बीच में दोस्तों 12 बार, 250 से लेके दोस्तों 300 के बीच में 14 बार और 300 प्लस दोस्तों ओनली 5 बार जा चुके हैं। तो इससे आप लोगों को क्लियर आइडिया हो गया कि कहीं ना कहीं स्कोर आज भी 250 से लेके 300 के बीच में बनेगा। वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करेगा तो दोस्तों कुछ भी हो सकते हैं, 200 के नीचे भी स्कोर बन सकते हैं, क्योंकि वेस्ट इंडीज की टीम ऐसा ही है, कुछ भी कर सकते हैं। क्लियर ना। तो लास्ट अगर हम 4 मैचेस की डाटा चेक करें तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कितना कितना स्कोर बन रहा था। West Indies versus New Zealand, West Indies 301 8 wicket, New Zealand 307 5 wicket. Spinner को मिला दोस्तों 4 विकेट, पेसर्स को मिला 9 विकेट। फिर न्यूजीलैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज दोस्तों, न्यूजीलैंड 212 ऑल आउट, वेस्ट इंडीज 161 ऑल आउट। स्पिनर को मिला दोस्तों 8 विकेट, पेसर्स को मिला दोस्तों 11 विकेट। न्यूजीलैंड ने बनाया 190, वेस्ट इंडीज दोस्तों चेंज कर लिया था। स्पिनर को मिला 6 विकेट, पेसर्स को मिला दोस्तों 9 विकेट। वेस्ट इंडीज ने बनाया दोस्तों 152, ऑस्ट्रेलिया टीम ने दोस्तों चेंज कर लिया। दोनों बॉलर्स को इक्वल 7-7 विकेट मिला था। तो आप लोग समझ सकते हैं कि वेस्ट इंडीज लगातार यहाँ पर मैचेस खेल के आ रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ये मैच वेस्ट इंडीज में होने वाला है। देख लो 300 प्लस किया था, डेढ़ दो सौ से नीचे, दो सौ से नीचे दोस्तों, फिर 200 से नीचे। तो मैं आप लोगों को पहले ही बताया कि वेस्ट इंडीज कुछ भी कर सकते हैं मेरे भाई, 200 से नीचे भी स्कोर बना सकते हैं और 300 प्लस भी जोड़ सकते हैं। तो चलो इससे तो आप लोगों को और भी थोड़ा बहुत आइडिया हो गया।
अब मैं आप लोगों को जिस टॉपिक के बारे में बताऊंगा ना, उससे पहले प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पे अगर नया हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ में बेल आइकन पे भी प्रेस करना मत भूलिए हमारे भाई। तो अब हम चेक करेंगे top performance at this venue. Shai Hope ने ना इस ग्राउंड पे आप लोग देख सकते हैं दस मैचेस खेला मेरे भाई, ठीक है, और 269 स्कोर बनाया और दोस्तों 29 के इनका एवरेज है। लोग इसको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करेगा, पर जिनका 29 एवरेज है उनको क्या कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाना सही रहेगा? तीस बत्तीस मारने वाला बंदा को मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही नहीं। हाँ, टीम में इसको एज ए सेफ ऑप्शन आप लोग पिक कर सकते हो। ओके, हेटमायर ने दोस्तों छः मैच खेला, 155 स्कोर और 31 एवरेज। इनको भी दोस्तों ओनली टीम में रख सकती हो, ठीक है। मायर्स ने दोस्तों तीन मैच खेला और 111 रन बनाया, 37 के दोस्तों इनका एवरेज है। इनका एवरेज दोस्तों थोड़ा अच्छा है। आप देखिए जोसेफ का हाल देख लीजिए भाई, ठीक है, नौ मैच खेला भाई, तेरह विकेट लेके रखा है, सॉरी माफ करना, 23 विकेट लेके रखा है इन्होंने, ठीक है। हर एक मैच में दोस्तों दो से ज़्यादा विकेट इन्होंने लेके रखा है एवरेज में। तो इस बॉलर को तो हमें बिल्कुल नहीं छोड़ना है। हो सकते हैं कि आज का मैच में ना चले, बट ये दोस्तों नेक्स्ट वाला मैच में तो जरूर पक्का दो से तो उन्हें लेकर आपको दे देगा, ठीक है, क्योंकि इनका एवरेज ही कुछ ऐसा है। फिर दोस्तों केविन की अगर हम बात करें, तीन मैच खेला दोस्तों इन्होंने और पांच विकेट लेकर रखा है, मतलब इन्होंने भी दोस्तों दो का एवरेज बराबर मेंटेन किया है। तो ये जो जोसेफ हो गया, केविन हो गया, दो बॉलर्स को दोस्तों आपको पिक करना है। ऊपर से मायर्स एंड शाई होप दोनों प्लेयर्स को आप लोग पिक करके जा सकते हो। ओके चलो, तो एक टीम बनाने के लिए कितना प्लेयर चाहिए बताओ? ग्यारह खिलाड़ी। हमें यहाँ से चार खिलाड़ी के बारे में पता चल गया, बाकी सात खिलाड़ी एंड कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे सिलेक्ट करना है वो भी पता चल जाएगा, बस वीडियो में बने रहना। ओके, अब हम चेक करेंगे दोस्तों हेड टू हेड की बैटल। तो अभी तक दोनों टीम्स के बीच में ना total head to head match खेला गया दोस्तों 139। ओके, इंडिया ने जीता दोस्तों 70, वेस्ट इंडीज दोस्तों जीता 73। तो इस पर ज़्यादा ध्यान ना दें क्योंकि इंडिया टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग बन चुकी है, वेस्ट इंडीज पहले की जैसा दोस्तों अभी परफॉर्म नहीं कर रहे। तो सीधा हम चेक कर लेते हैं हेड टू हेड की जो रिसेंटली तीन मैच खेला गया था उन तीन ओडीआई में क्या क्या दोस्तों हुआ था उसका एक बार हम डाटा में नज़र डालते हैं। ओके ना, तो चलो फर्स्ट मैच देख लीजिए, सत्ताईस जुलाई दोस्तों 2022 को, और आज भी सत्ताईस जुलाई है 2023, एक साल पुराना डाटा है पूरा, ठीक है। इसमें इंडिया ने भी देखो पहले बैटिंग करते बनाया 255, वेस्ट इंडीज दोस्तों ऑल आउट हो गया था। गिल दोस्तों फोड़ा था इसमें, धवन वगैरह नहीं है। चाहल दोस्तों चार विकेट लिया था, सिराज का दो था, किंग दोस्तों इसमें रन बनाया था, पुरान ने रन बनाया था। फिर दोस्तों एक हुसैन को दोस्तों एक विकेट मिला था।
नेक्स्ट मैच की अगर हम बात करें जो कि खेला गया था दोस्तों 24 जुलाई 2022 को, वेस्ट इंडीज ने मारे दोस्तों 211, इंडिया ने चेज कर लिया था इस मैच को बड़ी आसानी से। होप ने बनाया था 115, पुरान का स्कोर था दोस्तों। जोसेफ देख लो यहाँ पर विकेट लिया था, मायर्स दोस्तों विकेट लिया था। और नीचे जाके दोस्तों जो भी कारण स्कोर में अभी कोई नहीं है तो इनके बारे में हम बात नहीं करेंगे। फिर दोस्तों इस मैच में देख लो गिल एंड चाहल ने मारे थे और मायर्स ने दोस्तों मारे थे, ब्रैंडन किंग ने फिर दोस्तों मारे थे और जोसेफ ने दोस्तों फिर दो विकेट लिया था। तो पहले मैं आप लोगों को बताया था Mayers and Joseph and Shai Hope, ये तीन प्लेयर कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आप हेड टू हेड से भी आपको पता चल गया। आगे जाके हम डिटेल में हर एक खिलाड़ी की हेड टू हेड की डाटा भी देखेंगे, चाहे वो दो रन पाँच रन क्यों ना बनाए, सबका डाटा हम एक एक करके चेक करने वाले हैं। तो आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लें। बस मैं आप लोगों को ये दिखाया कि देखो लास्ट तीन मैच में कौन सा कौन सा खिलाड़ी बार बार परफॉर्म कर रहे हैं, वो खिलाड़ी को आपको थोड़ा ध्यान से टिक मार्क लगाना है, आई मीन उसको नोटिस करना है। ओके चलो अब आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा दोस्तों मैं गिव लेके आया हूँ, जिससे आप लोगों को मिल जाएगा पूरे के पूरे पचास हज़ार रुपीज़ बिल्कुल फ्री में।
आज की match prediction head to head record से लेके हर एक प्लेयर्स के बारे में एक एक करके इन्फॉर्मेशन दे दिया।
वो कैसे मिलेगा चलो इनके बारे में थोड़ा मैं डिटेल में बताता हूँ।
बाकी दोस्तों बचा है फैंटेसी टीम, जो कि मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करूंगा आफ्टर टॉस।
देखिए बस कोई भी अगर ऑफर आप लोगों को दे रहे हैं ना तो उसको आप लोग जरूर यूज़ करना, क्योंकि अभी टीडीएस का लफड़ा, अब जीएसटी का लफड़ा आने वाला है, तो कहीं ना कहीं कुल मिला के देखा जाए तो हमारा प्रॉफिट बहुत ज़्यादा घट जाएगा।
आप लोगों को पता है ये फर्स्ट मैच है, कोई भी प्लेयर दोस्तों आउट हो सकते हैं, कोई भी नया खिलाड़ी दोस्तों मैच में इन हो सकते हैं। तो आफ्टर टॉस जैसे लाइन अप आउट हो जाएगा, मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर grand league and final league की कॉम्बिनेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा।
तो फ्री में अगर हमें कुछ भी मिलता है विदाउट इन्वेस्टमेंट करके तो उसका फ़ायदा हमें ज़रूर उठाना चाहिए ताकि हमारा प्रॉफिट और थोड़ा सा इंक्रीज हो सके।
तो वीडियो आपने देख लिया, आप चला जाओ इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर, आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन करना।
तो माई मास्टर इलेवन आप लोगों को दे रहा है आज का इसी मैच में पूरे के पूरे पचास हज़ार रुपीज़ का फ्री कैश, एकदम फ्री में, कुछ नहीं करना है।
ओके दोस्तों, thank you, best of luck. मिलते हैं और एक ऐसा नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको माई मास्टर इलेवन की लिंक मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर लो, साइन अप कर लो, डिपॉजिट वगैरह कर लो और चला जाना। आज का इसी मैच में आपको एक फ्री कॉन्टेक्ट मिल जाएगा जहां पर टोटल प्राइस पूल आपको दिखाई देगा पूरे के पूरे पचास हज़ार रुपीज़। बस उस कॉन्टेक्ट में पार्टिसिपेट करो और फिर में पैसा कमाते रहो। तो जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको लिंक मिलेगा और डाउनलोड करो और आप भी कमाते रहो भाई, मैं तो कमा ही रहा हूँ, ठीक है। चलो अब हम चेक करेंगे क्या रहेगी दोनों टीम्स की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन। साथ ही साथ दोस्तों मैं जो भी आप लोगों को देने वाला हूँ ना, पूरे यूट्यूब पर आपको कोई नहीं देगा मेरे भाई। टोटल मैचेस की मैं आप लोगों को स्टेट बताऊंगा कि कितना ओडीआई मैच खेला, कितना का रन बनाया, कितना एवरेज, कितना विकेट लिया, सब कुछ बताऊंगा। रिसेंट मैच की दोस्तों फर्स्ट एंड सेकंड इनिंग के डाटा मैं आप लोगों को बताऊंगा। हर एक खिलाड़ी की हेड टू हेड की डाटा बताऊंगा, पर्टिकुलर इस वेन्यू पे क्या करते हैं वो मैं आप लोग बताऊंगा। तो आप लोग समझ सकते हो इतना कुछ इन्फॉर्मेशन जुगाड़ करने के लिए भाई हमारा तो फट जाते हैं, लग जाते हैं, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हो तो क्या कर रहे हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, आगे बढ़ो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एक कमेंट कर दो यार, हमें मोटिवेशन मिलेगा, ठीक है। चलो इतना तो कर ही सकते हो ना आप लोग। Thank you जिसने कर दिया उसको लिए बहुत बहुत thank you, और जिसने नहीं किया प्लीज़ यार अभी तक नहीं किया करके आगे बढ़ो यार। चलो ब्रैंडन किंग आप लोग देख सकते हैं थर्टी वन मैच खेला दोस्तों, थर्टी थ्री का एवरेज है। फर्स्ट इनिंग में दस रन, बाईस run, seventy six run, thirty two run, okay. Second inning में एक सौ रन, बीस रन, एक सौ बारह रन, फोर्टी टू रन। तो खुद ही बताओ ये सेकेंड इनिंग में गजब कर रहे हैं ना, दो हंड्रेड प्लस है। तो ब्रैंडन किंग को अगर आपको कुछ भी बनाना है तो सेकेंड इनिंग में ही बनाना, क्लियर। हेड टू हेड में दोस्तों फोर्टी टू है, फिफ्टी फोर है, अच्छा किया है, बट वेन्यू पे गड़बड़ है। तो head to head and second inning को देखते हुए हम ब्रैंडन किंग को पिक कर सकते हैं, ओके। चलो नेक्स्ट प्लेयर दोस्तों मिल जाएगा आप लोगों को मायर्स। इनके बारे में अगर हम देखें पच्चीस मैच खेला, ट्वेंटी सिक्स का एवरेज है और चौदह विकेट लेकर रखा है। आप लोगों को पता है कि रिसेंटली ये जो मैच खेल के आ रहा ना उसमें वो पूरे छः सात ओवर करके बॉलिंग कर रहा था और ओपनिंग कर रहा था दोस्तों। तो आफ्टर टॉस हम चेक करेंगे कि वेस्ट इंडीज़ के कितना सारा बॉलर्स खेल रहे हैं, उसके हिसाब से हम अपडेट करेंगे अपने टेलीग्राम चैनल पर कि मायर्स को पिक करना है कि नहीं करना है। अगर हम देखेंगे कि आज भी मायर्स बॉलिंग करेगा तो भाई छोड़ना ही नहीं है, इसको तो पिक करना ही है, टीम पे तो लेना ही है, ठीक है, चाहे कुछ भी डाटा रहे। तो सिचुएशन कुछ ऐसा है, बाकी स्टेट देखना है तो देख लो, ठीक है। फिर अगर हम बात करें दोस्तों नेक्स्ट प्लेयर की, इनका कुछ भी डाटा नहीं है, एक ही मैच खेला था छोड़ देते इसको। साई होप की अगर हम देखें डायरेक्ट एक सौ पंद्रह मैच खेला दोस्तों, उनपचास की एवरेज है, काफ़ी बढ़िया है। फास्टिंग में देख लो इनका डाटा, दो रन, तेरह रन, फोर्टी सेवन, एक सौ बत्तीस, फिफ्टी, इनका तो मतलब आप ही जा रहे हैं। सेकेंड में दोस्तों इनका गड़बड़ है, जैसे किंग अच्छा कर दिया दोस्तों सेकेंड इनिंग में, ये सेकेंड इनिंग में इसलिए अच्छा नहीं कर रहे क्योंकि किंग ऑलरेडी मैच को ऑलमोस्ट जीता रहे हैं, तो साई होप आके थोड़ा बहुत इनके साथ दोस्तों पार्टनरशिप बना रहा है और मैच को विन कर रहा है, ऐसा सिचुएशन है, इसलिए इनका डाटा दोस्तों सेकेंड में अच्छा नहीं है। जब किंग दोस्तों फर्स्ट इनिंग में फेल हो रहा है तब दोस्तों साई होप आके टिक रहे और अच्छा कर रहे। भाई सिचुएशन का समझो, लॉजिक का समझो, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हेड टू हेड में दोस्तों अच्छा किया है इन्होंने, बाईस रन, एक सौ पंद्रह रन, सत्ताईस रन है। वेन्यू पर भी दोस्तों अच्छा किया है, तो साई होप को तो हमें पिक करना है, ऑलरेडी मैं आप लोग बता चुका हूँ। रोवमैन पॉवेल दोस्तों मिस एंड हिट बैट्समैन है, इस पर हम भरोसा नहीं करेंगे। हेटमायर भी मिस एंड हिट बैट्समैन है, एक का जीएलटी में बस ट्राई करना। फिर आता है दोस्तों स्टेफर, ठीक है, इनके बारे में अगर हम देखें रोमार स्टेफर तो बाईस मैच खेला इन्होंने, पंद्रह विकेट लिया है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, सीधा हम ड्रॉप कर देते हैं। जोसेफ के बारे में आप लोग को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि वेन्यू इन्होंने क्या करके रखा है। हेड टू हेड में देख लो यार, एक भी ऐसा मैच नहीं रहा, पांच मैच खेला तो पांच ही मैच में दो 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 करके विकेट लिया, जबरदस्त। सेकेंड इनिंग में भी, फर्स्ट इनिंग में भी, ठीक है। तो जोसेफ को Captain vice captain grand league में ऑब्वियसली ट्राई करें, क्योंकि हो सकता है कि आज का मैच में इंडिया कम रन बना दे, कुछ भी हो सकते हैं, लो स्कोरिंग ग्राउंड है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। फिर दोस्तों आप लोगों को मिल जाएगा सियालेस, इन्होंने सात मैच खेला, चार विकेट, कुछ भी नहीं है। फिर दोस्तों आप लोगों को इस केविन के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं कि केविन को भी हमें पिक करना है। ये एक बहुत बड़ा ट्रम्प पिक होने वाला है, आप लोग देख लो। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों चार विकेट, चार विकेट, एक विकेट, एक विकेट। वेन्यू पे भी दोस्तों एक मैच में चार विकेट लेके रखा है। तो आज का इस मैच में दोस्तों केविन एक बहुत बड़ा ट्रम्प पिक होने वाला है। जाओ जाके चेक करो इनका सिलेक्शन, एकदम कम सिलेक्शन रहेगा, ठीक है। फिर दोस्तों आप लोगों को मिल जाएगा जी मोटी है, जिन्होंने चार मैच खेला दोस्तों और आठ विकेट लेके रखा। यार क्या गजब का परफॉर्म किया है इन्होंने भी, और ये भी दोस्तों एक ट्रम्प पिक बनने वाला है, ठीक है, क्योंकि ये भी दोस्तों दो का रेशियो मेंटेन कर रहे हैं। तो केविन एंड दोस्तों मोटी ये दोनों खिलाड़ी हमारे लिए ट्रम्प पिक बन जाएगा। इतना डीपली, इतना डिटेल में विथ प्रूफ कोई नहीं बताएगा, कोई नहीं समझाएगा यार। हालांकि वीडियो लंबा हो सकते हैं, चलो मान लिया, बट जो जानकारी आप लोगों को हमारा वीडियो से मिलेगा, जो इन्फॉर्मेशन मिलेगा वो कहीं से नहीं मिलेगा। वो टीम दिखाकर आपको निकल जाएगा कि ये देखो ये मेरा आज कॉम्बिनेशन मैंने बनाया, आज मैंने इस प्लेयर को कैप्टन, उस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाया, उससे क्या मतलब है बताओ। चार प्लेयर नहीं खेलेगा तब आप क्या करोगे, दो खिलाड़ी नहीं खेलेगा तब आप क्या करोगे। इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास होगा, कोई भी प्लेयर खेले कोई भी प्लेयर ना खेले, कोई मतलब नहीं है आपसे, ठीक है। आप अच्छा टीम बना लोगे अगर आपके पास सही इन्फॉर्मेशन, सही गाइडलाइन रहेगा। चलो ठीक है, आप दोस्तों बेंचेस में कुछ प्लेयर्स हैं, कोयटे है, सॉरी कोर्टे है एंड थॉमस है, फिर दोस्तों कारी है, ठीक है। तो आप लोग डाटा देख लो, चार ही खिलाड़ी है, ठीक है। अब हम इंडिया के साइड से बात करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आ जाते हैं बड़ा नाम रोहित शर्मा, जिनके ऊपर दोस्तों हम हर एक मैचेस में भरोसा करते हैं और ये हमारा भरोसा को तोड़ते रहते हैं, ठीक है। इन्होंने भाई सबसे ज़्यादा मैचेस खेला है, 48 का एवरेज है। फर्स्ट इनिंग में तो दोस्तों अच्छा कर लेते हैं, सेकंड में भी अच्छा है एंड हेड टू हेड में भी दोस्तों बहुत अच्छा किया है, ओके ना। तो इसको तो हमें टीम में लेना ही पड़ेगा। एंड उसके बाद दोस्तों आ जाते हैं शुभमन गिल, जो कि ओडीआई मैचेस में दोस्तों हर एक मैचेस में फोड़ के रखा है, हर एक मैचेस में। फर्स्ट इनिंग इनका देख लो 112, 208, 216, 70। सेकेंड इनिंग में दोस्तों थोड़ा धीमी खेल रहा है, ठीक है। हेड टू हेड में दोस्तों पूरा फोड़ के रखा है। तो अगर आप लोग कंफ्यूज हो कि मैं रोहित शर्मा को कैप्टन बनाऊं या शुभमन गिल को कैप्टन बनाऊं, तो मेरा जो सजेशन रहेगा, मेरा जो ओपिनियन रहेगा दोस्तों शुभमन गिल पर। आप लोगों ने भी देखा लास्ट जो ओडीआई सीरीज़ था, इसने मतलब पूरा तबाही मचा कर रखा था आईपीएल से पहले, याद है ना आप लोगों को वो सीरीज जिसमें 208 बनाया था, 216 बनाया था, ठीक है ना। फिर आते दोस्तों और एक बहुत बड़ा नाम विराट कोहली, जिन्होंने अपना करियर में दोस्तों ओडीआई करियर में सबसे ज़्यादा मैचेस खेला है, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में 31 रन, 36 रन, एक सौ छियासठ रन, 113 रन, और दोस्तों सेकंड इनिंग में दोस्तों ठीक ठाक है, हेड टू हेड में दोस्तों 158 है और दो मैच में दोस्तों डक है, जीरो है। तो इसको देखते हैं दोस्तों, कुछ ग्रैंड लीग की टीम में विराट कोहली को ड्रॉप करें एंड कुछ ग्रैंड लीग टीम में इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएं एंड स्मॉल लीग की अगर हम बात करें, आप लोग चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, कोई इशू नहीं है मेरे भाई, ठीक है ना। फिर दोस्तों आप लोग मिल जाएगा गायकवाड़, जिन्होंने एक मैच खेला अपना करियर में, ओडीआई मैच में उन्नीस रन बनाया था। तो एक मैच से मैं आप लोग को क्या ही सजेशन दूँ कि ये क्या कर सकते हैं, बाकी ग्रैंड लीग में आप लोग ट्राई कर लेना, ठीक है। संजू सैमसन दोस्तों, जब भी इनका दोस्तों बैटिंग आ जाता है ना, ये भाई पचास प्लस क्रॉस कर देते हैं, जैसे कि के राहुल है, ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेते हैं। तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग टॉस के आधार डिपेंड कर रहा है कि आज का मैच में संजू सैमसन हमारा टीम में होगा कि नहीं। तो उसके लिए आपको चला जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, टेलीग्राम चैनल के लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके रख लो, वहीं पर हम इनके बारे में अपडेट करेंगे आफ्टर टॉस, ओके ना। चलो फिर आपको दोस्तों मिल जाएगा हार्दिक पांड्या, जिन्होंने 74 मैच खेला, 33 के एवरेज है, 72 विकेट लेकर रखा है। आप देखिए ये रिसेंटली हर एक मैच में दोस्तों दो से तीन विकेट लगातार निकाल रहे हैं। और मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि आज का इस मैच में हार्दिक पांड्या कोई कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन ट्राई करें। जहां पर शुभमन गिल, रोहित शर्मा, विराट कोहली है हमारे पास ऑप्शन, बट मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि हार्दिक पांड्या को ट्राई करना। उसका रीज़न क्या है, लो स्कोरिंग ग्राउंड है, हार्दिक पांड्या का बैटिंग आएगा और अगर इनको दो विकेट मिल जाएगा तो कैप्टन का काम कर जाएगा, मतलब एक सेफ कैप्टन रहेगा। और अगर आपको रिस्क लेना है थोड़ा सा तो गिल पर जाओ, ठीक है, ये एक बहुत अच्छा चॉइस रहेगा। फिर ज़्यादा जाके अगर हम बात करें, इन्होंने भी दोस्तों बहुत सारा मैचेस खेला है और बत्तीस का एवरेज है और एक सौ इक्यानबे विकेट लेकर रखा है। करंटली दोस्तों आप लोग देख सकते हो फर्स्ट इनिंग में काफ़ी अच्छा किया है, सेकंड इनिंग में दोस्तों काफ़ी अच्छा किया है, हेड टू हेड में दोस्तों बहुत अच्छा किया है, तो इनको भी हमें अपना टीम में लेना है। अक्षर पटेल दोस्तों अगर खेलेगा तो देखिए जाडेजा और अक्षर पटेल दोनों में से मेरे को लग रहा है कि एक ही प्लेयर खेलेगा, और दो प्लेयर खेलेगा तो दोनों को पिक करना है, अगर एक खेलेगा तो दोस्तों एक को पिक कर लेना है, बस इतना सही, ठीक है। फिर सिराज, सिराज का आप लोग देख सकती हो छब्बीस मैच खेला दोस्तों, तैंतालीस विकेट लेके रखा है और फर्स्ट इनिंग में दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, सेकंड में चार दो चार दो करके विकेट लेकर और हेड टू हेड में भी दोस्तों दो तीन दो तीन करके लेके रखा है। आप देखिए सीन क्या हो सकते हैं, सिराज दोस्तों ना पाँच ओवर के अंदर अपना दो ओवर खत्म करेगा, दस ओवर के अंदर अपना पाँच ओवर खत्म कर देगा, ठीक है। और उस समय कौन कौन बैटिंग करेगा उस साइड में, मार्स बैटिंग करेगा, बीकिंग बैटिंग करेगा, ठीक है। फिर दोस्तों आ जाएगा सायोप आ जाएगा। तो अगर आप लोग सोच रहे हो कि मायर्स बीकिंग आज अच्छा नहीं करेगा, फेल्ड होगा ना, तो उसको सिराज आउट करेगा।
तो मुझे इतना लग रहा है कि बी किंग नहीं चलेगा दोस्तों, ठीक है, और मायर्स भी नहीं चलेगा। तो मुझे लग रहा है कि सिराज को विकेट मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जिस टीम में आप सिराज को कैप्टन बना रहा है उस टीम पर आपको बी किंग एंड मायर्स को हटाना है। क्लियर। ठाकुर दोस्तों 35 मैच खेल के 50 विकेट लेकर रखा है। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों कुछ भी नहीं है, एक विकेट जीरो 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 एक, और सेकंड इनिंग में देख लो धमाका मचा दिया, दो तीन दो तीन, हेड में धमाका मचा दिया। तो दोनों बॉलर्स को ही दोस्तों में पिक करना है। फिर दोस्तों उमरान मलिक जिन्होंने आठ मैच खेला दोस्तों और तेरह विकेट लेकर रखा है। फर्स्ट इनिंग में दो विकेट दो विकेट, सेकंड इनिंग में एक विकेट तीन विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट, तो इनको भी हमें पिक करना है। इंडिया को सपोर्ट करो, इंडिया के साइड से दोस्तों आठ या नौ खिलाड़ी को पिक करो, बाकी दो खिलाड़ी गिनी चुनी जो ऑलराउंडर है और वेस्ट इंडीज के साइड से पिक करो। देखो तगड़ा टीम बनेगा। जैसे मैं आप लोगों को कैप्टन वाइस कैप्टन के तीन ही सजेशन दी, उन तीनों में से ट्राई करते रहो। ग्रैंड लीग में इंडिया का किसी भी बॉलर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करो, वेस्ट इंडीज की जोसेफ को वाइस कैप्टन ट्राई करो, कैप्टन ट्राई करो ग्रैंड लीग में अच्छा रैंक आएगा, मिनी जीएल तक आप लोग विन कर सकते हो। बस सजेशन को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। कोई आपको टीम दे दिया, उसको आपने कॉपी किया, जाकर लगाया और आप उम्मीद रख रहे हो कि मैं दो करोड़ रुपये जीतूंगा, पॉसिबल नहीं है। दो करोड़ जितना है, एक लाख जितना है, जो भी अमाउंट जितना है बड़ा अमाउंट, आपको खुद का दिमाग लगाना चाहिए, हमारा एनालिसिस को फॉलो करना चाहिए, तभी जाकर आपको कुछ ना कुछ मिलेगा। बाकी हाँ, स्मॉल लीग का टीम हम बनाकर दे सकते हैं, तो फिर आ, मैं टॉस की बाद ही दूंगा, अभी नहीं दूंगा मेरे भाई, ठीक है। चलो अभी वीडियो में और बहुत कुछ है। बाकी बेंचेस में कुछ प्लेयर है जैसे कि ईशान किशन, सूर्या कुमार यादव, ठीक है, चाहल है दोस्तों एक बेस्ट प्लेयर, कुलदीप यादव और एक बेस्ट प्लेयर है, मोहसिन मुकेश कुमार, ठीक है, डेब्यू करेगा अगर खेलेगा तो, तो इनका एक बार डाटा आप लोग चेक करना। अब दोस्तों हम बात करेंगे प्लेयर बैटल। तो अभी तक जो पार्ट मैंने डिस्कस की उस पार्ट को दिमाग में अच्छे से बैठा लो, क्योंकि आप थोड़ा आपका दिमाग उछलने वाला है, आपको थोड़ा ऐसा ऐसा लगेगा कि हाँ यही हो सकता है, यही हो सकता है, ठीक है। तो उस चीज़ को पहले ग्रिप कर लो अपना दिमाग में, फिर इस पार्ट को आप देखना, नहीं तो यहाँ से आप वीडियो को छोड़ देना। बाकी फाइनल टीम मैं टेलीग्राम पर दूंगा अपना टॉस, लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जाकर ज्वाइन करना, ठीक है। तो वेस्ट इंडीज का जो बी किंग है ना, इनको सिराज ने दोस्तों अभी तक आउट नहीं कर पाया। बी किंग को दोस्तों चाहर ने दो बार आउट किया, बी किंग को दोस्तों ए पैटर्न ने आउट किया। तो ऐसा ही अगर हिस्टोरी रिपीट होता है कि बी किंग को सिराज ने आउट नहीं कर पाएगा तो बी किंग अच्छा करेगा, जैसे मैं आप लोगों को बताया। और अगर बी किंग को सिराज आउट करता है तो बी किंग अच्छा नहीं करेगा। क्लियर। मायर्स को पैटर्न आउट नहीं कर पाया दोस्तों, चाहर ने नहीं आउट कर पाया और दोस्तों सिराज ने आउट एक बार किया है, इसलिए सिराज को आउट किया, सिराज ने आउट किया मायर्स को, इसलिए दोस्तों मायर्स का चलने का चांस बहुत कम है।
फिर आप लोग देख सकते हो सिराज ने इनका जो वन डाउन का बैट्समैन को तीन बार आउट किया दोस्तों, चाहल ने दो बार आउट किया। तो चाहल और सिराज दोस्तों खेलता है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाएगा, इतना ही समझ दो। रोहित शर्मा को दोस्तों जोसेफ ने ना तीन तीन बार आउट किया, जोसेफ ओपनिंग ओवर डालेगा। अगर रोहित शर्मा की इनको फिर आउट कर दिया ना तो रोहित शर्मा दोस्तों कम स्कोर बनाएगा। ओके, फिर नेक्स्ट प्लेयर की अगर हम बात करें दोस्तों कोहली को भी जोसेफ ने तीन बार आउट किया। तो जोसेफ पहले मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ज़्यादा कुछ मैं दोस्तों कॉम्प्लिकेट नहीं करूँगा, नहीं तो आपका दिमाग पूरा खा जाएगा, ठीक है, एनालिसिस पूरा बिगड़ जाएगा। तो सिंपल चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। फिर नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों हम आ जाते हैं, कुछ कैप्टन वाइस कैप्टन के सजेशन मैं दे देता हूँ। ऑलरेडी दोस्तों मैं आप लोगों को दे चुका हूँ। एक तो शुभमन गिल को बना सकते हैं, विराट कोहली को बना सकते हैं, जाडेजा को बना सकते हैं दोस्तों, चाहल खेलेगा तो चाहल को बना सकते हो, एंड हार्दिक पांड्या को सब लोग बनाएगा, इसलिए मैं यहाँ पर नाम नहीं डाल रहा हूँ। हार्दिक पांड्या एक सेफ ऑप्शन बन जाएगा आपका टीम के लिए कैप्टन एंड वाइस कैप्टन। तो बस गाइज ग्राउंड इन्फॉर्मेशन से लेकर कैप्टन वाइस कैप्टन के ऑप्शन में आप लोगों को दे दी। तो जिन्होंने कंप्लीट वीडियो को वॉच किया, उम्मीद करता हूँ कि उनको सारे खिलाड़ी के बारे में डिटेल में जानकारी मिल गया। और वो अगर चाहे तो अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं, grand league, small league, mini grand league, सारे कॉम्बिनेशन वो बना सकते हैं। डिपेंड कर रहे हैं आपके ऊपर कि आप क्या करना चाहते हो। सब कुछ इंसान ही कर रहा है, सब कुछ इंसान ही जीत रहा है। आप भी चाहो तो ग्रैंड लीग विन कर सकते हो, बस आपको हमारा प्रेडिक्शन को फॉलो करना है। तो चलो, thank you, best of luck. मिलते हैं आफ्टर टॉस हमारा टेलीग्राम चैनल पर, जिनका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आफ्टर टॉस मैं यहीं पर अपना टीम शेयर करने वाला हूं, तो जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लो। Thank you, best of luck, Vande Mataram.